तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे arithmetic progression के अंदर जो बेसिक बातें हैं, जैसे कि सीक्वेंस। सीक्वेंस क्या है? सीक्वेंस है आपका, a sequence is a collection of a numbers arranged in definite order. Sequence क्या है? कलेक्शन ऑफ नंबर्स है, उसको एक खास ऑर्डर के तहत रखा जाएगा। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल एक मैं नंबर ले लेता हूँ दो चार छः आठ एंड सो ऑन। देखो ये नंबर कैसे हो रहा है, बढ़ते जा रहा है। दो से चार हुआ, चार से छः हुआ, छः से आठ हुआ। क्या हो रहा है, नंबर बढ़ते जा रहा है। और देखो दोनों के बीच में क्या है, दो दो का डिफरेंस आ रहा है, है ना। क्या रिलेशन पैदा हो रहा है कि ये इससे कितना ज़्यादा है, दो ज़्यादा है, ये इससे दो ज़्यादा है, और वो अगला वाला जो नंबर है ये भी इससे दो ज़्यादा है, यानी हर अगला नंबर पिछले नंबर से दो दो ज़्यादा है। तो एक खास पैटर्न पे नंबर बना हुआ है। तो हमको क्या समझ में आया कि ऐसे नंबर जो होना चाहिए, नंबर का जो सीक्वेंस क्या है, क्या है सीक्वेंस, सीक्वेंस क्या है, जो नंबर है नंबर का कलेक्शन है, और वो नंबर कैसे होना चाहिए, एक खास पैटर्न में होना चाहिए और एक खास ऑर्डर में होना चाहिए। ठीक है, एक और एग्जाम्पल से हम इसको समझते हैं। अगर मैं ले लेता हूँ यहाँ पर एक, फिर मैं लेता हूँ यहाँ पे चार, यहाँ पर लेता हूँ मैं नौ, फिर उसके बाद मैं ले लेता हूँ सिक्सटीन और यहाँ पे सो वन। तो आप गौर करो, आपको क्या समझ में आ रहा है, पहले वन आया, फिर फोर आया, फिर नाइन आया, फिर सिक्सटीन आया। तो आप अगर गौर से देखो तो आपको क्या समझ में आ रहा है, ये सारे नंबर क्या है, स्क्वायर है। यहाँ पे वन का स्क्वायर है, फिर यहाँ फोर का स्क्वायर, टू का स्क्वायर है, यहाँ पे थ्री का स्क्वायर है और यहाँ पे फोर का स्क्वायर है। तो ये क्या है, ये पूरा कलेक्शन किसका है, स्क्वायर का कलेक्शन है। और वो नंबर क्या है, नेचुरल नंबर जो है उनके स्क्वायर का कलेक्शन है। इसलिए ये भी क्या है, एक सीक्वेंस में, एक खास पैटर्न में है, इसलिए क्या कहलाएंगे, सीक्वेंस। ठीक है, तो आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब आपको अच्छे से सीक्वेंस समझ में आ गया होगा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट पे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, arithmetic progression, जो आपका चैप्टर का मेन पॉइंट है। ठीक है, तो इसमें क्या है, इसका डेफिनेशन हम लोग देख लेते हैं। क्या डेफिनेशन है बच्चों, डेफिनेशन दिया है a sequence where the differences between every two consecutive terms are the same. जहां पे दो नंबरों के बीच का जो डिफरेंस है वो सेम होगा। जैसे पिछले वाले क्वेश्चन में हम लोग देखे थे तो दोनों का डिफरेंस कितना था, सेम था, दो दो आ रहा था। यहाँ पे भी वही बात बोल रहा है कि अगर डिफरेंस सेम होगा तो वो सीक्वेंस क्या होगा, वो सीक्वेंस क्या होगा, arithmetic progression होगा। ठीक है, और हम लोग जो स्क्वायर वाला जो देखे थे, एक स्क्वायर वाला जो सीक्वेंस था वो arithmetic progression नहीं है, क्योंकि उसके बीच का डिफरेंस जो था वो अलग-अलग था। पहले वन आया था, फिर वन के बाद क्या आ गया था, वन आया था, फिर फोर आ गया था, फिर नाइन आ गया था। देखो डिफरेंस कितना है, तीन तीन का डिफरेंस है ना। ठीक है, सॉरी तीन का, यहाँ पे तीन है और यहाँ कितने का डिफरेंस आ गया, पाँच का डिफरेंस आ गया, तो डिफरेंस सेम नहीं है, इसलिए ये एपी नहीं है। समझ में आया? तो एपी क्या होना चाहिए, एपी के लिए क्या होना चाहिए, डिफरेंस जो होना चाहिए हमारा सेम होना चाहिए। अच्छा, यहाँ पे एक बार एग्जाम्पल पे देखो, ये फोटो के जरिए देखो, यहाँ पे अगर मैं गौर करूँ तो यहाँ पे ईंट रखा हुआ है, यहाँ पे एक ईंट है, यहाँ पे कितना है, एक दो तीन है, यहाँ पे कितना आ गया, पाँच हो गया, इसी तरह यहाँ पे सात, यहाँ पे नौ, यहाँ पे ग्यारह। अच्छा, अगर मैं गौर करूँ तो मुझे एक बात समझ में आ रहा है, मुझे क्या समझ में आ रहा है, मुझे ये समझ में आ रहा है कि यहाँ एक था, एक से तीन हुआ, तीन से पाँच हुआ, पाँच से सात हुआ, सात से नौ, तो बीच का डिफरेंस जो है, बीच का डिफरेंस हमें क्या नज़र आ रहा है, सेम नज़र आ रहा है। यहाँ पे भी दो आ रहा है, यहाँ पे भी दो आ रहा है, यहाँ पे भी दो आ रहा है और यहाँ पे भी दो आ रहा है। तो हमको क्या समझ में आया, इनके बीच का जो डिफरेंस है, है ना, ये असेंडिंग ऑर्डर में जा रहा है, तो इसके बीच का जो डिफरेंस होगा वो क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। अगर डिफरेंस सेम होगा तो वो क्या होगा, वो एपी होगा। सभी को समझ में आ गया? तो वो सीक्वेंस क्या होगा, एपी होगा। ये बात आपको समझ में आ गया। हो सकता है वो असेंडिंग ऑर्डर में हो या फिर वो नंबर डिसेंडिंग ऑर्डर में हो, वो कैसे भी होना चाहिए। हो सकता है वो माइनस में हो तो भी चलेगा। तो ऐसे नंबर्स क्या होते हैं, नंबर का कलेक्शन क्या होता है, वो सीक्वेंस, वो सीक्वेंस होगा हमारा एपी होगा अगर डिफरेंस सेम आएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। ठीक है, एक पॉइंट मैं समझाने की कोशिश करूँगा यहाँ से, इसको समझना आप। ये आपका प्रैक्टिस सेट जो है 3.1 का, ये पहला क्वेश्चन, पहले का पहला क्या दिया है, which of the following sequence is AP. हमें पता क्या करना है, एपी क्या है, है ना, कौन सा सीक्वेंस एपी है। If they are AP find common difference, अगर वो एपी है तो हमें क्या फाइंड करना है, हमें कॉमन डिफरेंस फाइंड करना है। चलो स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्या दिया है क्वेश्चन, 2 4 6 8। तो हमारा पहला सीक्वेंस दिया है 2 4 6 8। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा लिख लेता हूँ, 2 4 6 और 8 दिया हुआ है। ठीक है, तो देखो ये जो पहला जो टर्म है, ये जो पहला नंबर है, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं टर्म, है ना। ये सब क्या होता है, टर्म कहलाता है। क्या कहलाता है, टर्म। ये, ये फर्स्ट टर्म, ये सेकंड टर्म, ये थर्ड टर्म, ये कितना हो गया सेकंड टर्म, ये थर्ड टर्म और ये आपका फोर्थ टर्म। बात समझ में आया? पहला टर्म, दूसरा term, third term, fourth term और आखिरी वाला एन टर्म रहेगा। समझ में आया? और इसके बीच का जो गैप होता है वही कहलाता है कॉमन डिफरेंस। क्या कहलाता है, कॉमन डिफरेंस। ठीक है, इसके बीच का जो गैप रहता है वो क्या कहलाता है, कॉमन डिफरेंस। ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, मैंने क्या बोला, दो नंबरों के बे-, बीच का जो गैप होगा वो क्या कहलाएगा, कॉमन डिफरेंस कहलाएगा। और हर नंबर, ये पहला term, second term, third term, fourth term, इसी तरह आगे, और लास्ट वाला जो नंबर रहेगा वो nth टर्म रहेगा। ठीक है, और इसके बीच का जो गैप रहेगा वो क्या रहे-, रहेगा, हमारा कॉमन डिफरेंस रहेगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हम लोग पहला क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तुम्हारे बुक का। ठीक है, तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है इसमें टी वन क्या है आपका, टी वन क्या है, टू है। फिर उसके बाद आप मुझे बताओ टी टू क्या है, तो आप बोलोगे टी टू हमारा जो है फोर है। इसी तरह टी थ्री कितना है, सिक्स है, और टी फोर कितना है, एट है। ठीक है, first term, second term, third term, fourth term, ये हो गया। अब आपको क्या बोला है, ये एपी है कि नहीं है। तो एपी है या नहीं है उसके लिए हमें क्या मालूम होना चाहिए, कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस अगर एक जैसा आ गया, सेम आ गया, तो हम लोग क्या बोलेंगे, अगर कॉमन डिफरेंस सेम आ गया, एक जैसा आ गया, कांस्टेंट आ गया, तो हम लोग क्या बोलेंगे, वो एपी है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग, इसको समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ले लेते हैं डी। तो कॉमन डिफरेंस को किससे बताते हैं हम लोग, डी से बताते हैं। तो डी क्या है हमारा, इसके लिए हम क्या करेंगे, हर अगले टर्म में से पिछले वाले टर्म को माइनस कर देंगे, प्रीसीडिंग टर्म को क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो टी टू में से मैं क्या माइनस करूंगा, टी वन माइनस कर दूंगा। टी टू कितना हमारे पास, फोर था, फोर में से टू माइनस कर दिया, हमारे पास डी कितना आ गया, टू आ गया। फिर अगला करते हैं, हमने क्या किया, टी टू में से टी वन को माइनस कर दिया। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, टी थ्री में से मैं टी टू माइनस करूंगा, टी थ्री में से मैं टी टू को माइनस कर देता हूं। टी थ्री कितना है हमारा, सिक्स है, सिक्स में से मैंने फोर निकाल दिया तो हमें कितना मिला भाई, दो मिल गया। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं, और क्या दिया है, टी फोर दिया है। टी फोर कितना दिया है हमारे पास, एट दिया है। एट में से मैं निकाल देता हूँ टी थ्री, एट में से मैंने सिक्स निकाल दिया, कितना आ गया हमारा, टू आ गया। तो अगर हम गौर करते हैं तो हमें क्या समझ में आ रहा है, हमारा जो कॉमन डिफरेंस है तीनों के लिए सेम आया है, दिख रहा है, यहाँ पे भी दो आया है, यहाँ पे भी दो आया है और यहाँ पर भी दो आया है। तीनों जगह पर कॉमन डिफरेंस सेम आया है, कांस्टेंट है। तो हम लोग क्या बोलेंगे, हम लोग बोलेंगे सिंस कॉमन, क्या बोला था सवाल में, एपी है कि नहीं है, है ना, सिंस कॉमन डिफरेंस is constant, है ना। Which of the following sequence is AP? Since common difference is constant, therefore, therefore sequence is AP. तो सीक्वेंस हमारा क्या हो गया, ये सीक्वेंस हमारा एपी हो गया। समझ में आया क्यों हुआ? क्योंकि हमारा जो कॉमन डिफरेंस था, जो हमारा डी था, वो हमारा डी क्या आया, वो हमारा डी सेम आया, यहाँ पे भी सेम आया और यहाँ पे भी सेम आया है, इसी तरह थर्ड पॉइंट पे भी सेम आया है, इसलिए हमारा क्या है ये एपी। और क्या बोला है, find the common difference. Common difference क्या था, कॉमन डिफरेंस हमारा कितना आया है, दो है, तो यहाँ पे लिख सकते हो, यहाँ पे लिख दो ऐसा कॉमन डिफरेंस डी कितना है, डी हमारा है टू। बस हो गया आपका आंसर। ठीक है, सभी को समझ में आ गया है। ठीक है, अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो स्क्रीनशॉट ले ले। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है जिसमें दिया हुआ है पहला टर्म। तो फर्स्ट टर्म क्या है हमारा, ये है हमारा फर्स्ट टर्म। तो फर्स्ट टर्म बोलो, तो फर्स्ट टर्म हमारा है टी वन कितना है हमारा, टू है। सेकेंड टर्म, सेकेंड टर्म कितना है, ये है सेकेंड टर्म, तो सेकेंड टर्म कितना है फाइव बाय टू, ये आपका five by two. Third term, ये आपका थर्ड टर्म है थ्री, और फोर्थ टर्म वो दिया है सेवन बाय टू। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या मालूम करेंगे, हम डी मालूम करेंगे। तो डी कैसे मालूम करोगे आप, ये हो गया डी, डी मालूम करना है आपको। तो क्या करना है, टी टू में से टी वन को माइनस कर देना है। तो हमने क्या करना है, टी टू में से टी वन को माइनस कर देना है। तो टी टू कितना है हमारे पास, तो आप बोलोगे टी टू कितना है फाइव बाय टू, इसमें से माइनस क्या करना है, टू माइनस करना है। कैसे माइनस करोगे, ये देखो कैसे सॉल्व किया जाता है, टू को टू से मल्टीप्लाई करोगे। ठीक है, क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, तो ये हो जाएगा फाइव माइनस फोर हो जाएगा। ठीक है, अब फाइव में से फोर माइनस हुआ तो कितना आ गया, तो आपका आ गया वन बाय टू। समझ में आया? फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग।
कितना दिया है, टी थ्री, टी थ्री में से आपको माइनस करना है टी टू को। टी थ्री कितना दिया बच्चों, टी थ्री हमको नजर आ रहा है थ्री, थ्री में से माइनस क्या करना है, फाइव बाय टू। थ्री में से क्या माइनस करना है, फाइव बाय टू माइनस करना है। अब थ्री में से फाइव बाय टू निकालो तो क्या होगा, कैसे करेंगे, सेम क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे आप, करो क्रॉस मल्टीप्लाई, तो आपने क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो क्या हो गया, टू थ्री जा सिक्स हो गया, six minus five upon two, तो कितना आया, वन बाय टू आया। यहाँ पे भी कॉमन डिफरेंस जो है सेम आया है, है ना, कांस्टेंट है। आगे बढ़ते हम लोग, नेक्स्ट वाला डी, टी फोर में से फिर टी थ्री आपको माइनस करना है। टी फोर कितना हमारे पास, seven by two, seven by two minus three, cross multiply करो तो कैसे करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, सभी को मालूम है। टू का थ्री से मल्टीप्लाई करो, कितना हो गया, ये हो गया आपका सिक्स, तो कितना आ गया, वन बाय टू आ गया। सभी को समझा। तो अभी क्या है, हमारा डी क्या है, कांस्टेंट आ रहा है, क्योंकि सभी जगह सेम है, तो ये क्या है, कांस्टेंट, एक ही चीज आ रहा है ना बार बार, तो हो गया कांस्टेंट। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, हम लोग बोल सकते हैं सिंस कॉमन डिफरेंस is constant, ठीक है, देयरफॉर, देयरफॉर सीक्वेंस, ये सीक्वेंस क्या है, इज एपी, ठीक है। तो आपको आगे लिख लेना है, common difference is constant, therefore sequence is AP. और डी पूछा है तो हमारा डी कितना आ गया, हमारा डी है, तो हमारा डी कितना आया बोलो, हमारा डी आ गया आपका वन बाय टू। तो ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है टेन माइनस में, सभी नंबर माइनस में दिए, तो यहाँ पे थोड़ा सा डरने का नहीं, जैसे मैं बताऊंगा वैसे ही सॉल्व करने का। अगर सेम आता है तो क्या है होगा, सीक्वेंस क्या होगा आपका, एपी में होगा। अगर सेम नहीं आएगा तो एपी में नहीं होगा, ठीक है। इसको थोड़ा गौर से करना क्योंकि इसमें माइनस प्लस का थोड़ा सा जंबल रहता है।
तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम लोग, क्या लिखेंगे, टी वन, टी वन कितना है आपका माइनस टेन, फिर आपको क्या लिखना है टी टू, टी टू कितना है माइनस सिक्स, फिर इसी तरह टी थ्री वो कितना है माइनस टू, और फिर लिखना है टी फोर वो कितना है टू। ठीक है, पहला काम आपको टर्म का नंबर दे देना है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये हो गया आपका। उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं आगे की तरफ। अब देखो, अब थोड़ा सा गौर करना, अब क्या करना है बच्चों, अब डी निकालना है आपको। ठीक है, तो डी कैसे निकालोगे, ये हो गया डी। डी का फॉर्मूला क्या है, टी टू में से टी वन माइनस करना है, तो T two minus T one, तो टी टू कितना है हमारे पास बोलो, टी टू है माइनस सिक्स, इसमें से माइनस क्या करना है, ये माइनस टेन करना है। ठीक है, अब थोड़ा गौर करना इस पे, देखो जैसे ही ब्रैकेट ओपन होगा तो ये माइनस और ये माइनस दोनों का क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा, तो चेंज हो जाएगा। तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई के बाद प्लस हो जाएगा। तो ये माइनस सिक्स, ये प्लस सिक्स और ये हो गया टेन। बात समझ में आया आपको? तो हमने क्या बताया कि ये माइनस से चेंज होके क्या हो गया, प्लस में हो गया, ये कन्वर्ट हो गया प्लस में। समझ में आया? ये बात आपको याद रखना है। अब दस में से छह गया तो कितना आ गया, चार आ गया। ठीक है, अब फिर से करो, डी निकालो आप, T three minus T two निकालने का अपने को। टी थ्री कितना है, माइनस टू, और दूसरा वाला कितना है, माइनस सिक्स है। फिर से वही पैटर्न है, अब माइनस करना है, माइनस सिक्स करना है, माइनस करना है, तो ये माइनस और यहाँ पे माइनस सिक्स। ठीक है, समझ में आपको? अब माइनस करो इसमें, तो मैंने क्या समझाया था, ये माइनस और ये माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो ये हो गया माइनस सिक्स और छः में से दो गया तो कितना आ गया, चार आ गया। लिख दो आप चार। ठीक है, समझ में आ गया। फिर अगले टर्म की तरफ जाओ। अभी हमने क्या किया, ये माइनस कर दिया, फिर उसके आगे टी फोर में से फिर टी थ्री को माइनस करना है। अब डी निकालना है हमें, T four minus T three करना है। तो टी फोर कितना है हमारे पास, देखो टी फोर हमारे पास टू है, तो हम लोग लिखते हैं यहाँ पर टू माइनस माइनस टू। ठीक है, तो यहाँ पे गौर करो, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, मैंने भी सिखाया आपको, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो two plus two equal to four आ गया। अब देखो कॉमन डिफरेंस क्या आ रहा है आपका, सेम आ रहा है, यहाँ भी चार आया, यहाँ भी चार आया और यहाँ भी चार आया। तो हम लोग क्या बोलेंगे, सिंस कॉमन डिफरेंस क्या है, कांस्टेंट है, तो ये क्या हो गया, ये भी एक एपी हो गया। तो ये आप पूरा यहाँ तक लिख लेना। और डी हमारा कितना है, फोर। तो आगे सेंटेंस तो आपको बनाने आता ही है, तो क्या लिखना है, since common difference is constant therefore sequence is AP. ठीक है, तो बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, ये थोड़ा सा देखो अच्छा क्वेश्चन आया है। अब क्या करना है, 0.3, 0.33 और 0.333। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले टी वन डाल दो आप। टी वन कितना है हमारे पास, 0.3, और टी टू कितना है हमारे पास, 0.33, और टी थ्री कितना है हमारे पास, टी थ्री है हमारे पास 0.33। ठीक है, आगे हम लोग बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आपको मालूम होगा हमें क्या निकालना है, डी निकालना है। तो डी कैसे निकालते हैं, अगले टर्म में से पिछले वाले टर्म को माइनस कर देते हैं। तो अगले वाले टर्म्स में पिछले वाले टर्म को माइनस करोगे तो क्या होगा, यहाँ पे क्या लिखोगे, T two minus T one. T two कितना है, zero point three three minus क्या होगा, 0.3। तो देखो इसको कैसे करना है माइनस, थोड़ा समझना, ये क्या है आपका 3 है। ठीक है, कैसे माइनस करना है इसमें कंफ्यूज मत होना, इसके लिए मैं लिख के बताता हूं आपको अलग से। ये मैं लिखता हूं यहां पर 0.33, 0.3। अब देखो यहां पे 0.33 दो नंबर आ गया है ना, सॉरी दो डिजिट आ गए। ठीक है, अब यहाँ पे 0.3 आ गया। अब ये स्पेस खाली है उसके आगे वाला, तो उस पर कहाँ, क्या लिखने का आपको, वहाँ पे आपको रखना है 0। क्या रखना है, 0। ठीक है, क्या करना है, माइनस 3 में से 0 गया तो क्या आ जाएगा आपका, बताओ। 3 में से 0 गया तो आप बोलोगे 3 आया, 3 में से 3 गया तो 0, तो क्या आया आपका आंसर, 0.03 आ गया। ठीक है, तो आपका डी कितना आ गया, तो आप बोलोगे डी हमारा कितना आ गया, 0.03 आ गया। ठीक है, आपको समझ में आया। अब आगे बढ़ते हैं, फिर से आपको क्या निकालना है, डी निकालना है।
क्या है D? T three minus T two. T three कितना है? Zero point three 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 minus zero point three three, ये निकालना है। तो कैसे आएगा, इस बार भी फिर से देखते हैं हम लोग। अब फिर से लिखो आप zero point three three three, ठीक है, जीरो पॉइंट हमने क्या लिख दिया, थ्री थ्री थ्री। अब क्या करना है आपको, माइनस करना है, तो मैंने लिखना है जीरो पॉइंट थ्री थ्री। अब लास्ट में देखो थोड़ा सा वो माइनस करने के बाद वो लास्ट वाला प्लेस छूट गया है, तो हम क्या लिखेंगे वहाँ पे, वहाँ पे क्या रखेंगे हम लोग, वहाँ पे हम लोग रखेंगे ज़ीरो, ठीक है। तो मैंने ज़ीरो रख देना है। अब ज़ीरो रखने के बाद क्या हो जाएगा, तीन में से ज़ीरो गया तो तीन, तीन में से तीन गया ज़ीरो, तीन में से तीन गया ज़ीरो, और यहाँ पे ज़ीरो आ गया। तो हमारा क्या आया, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो थ्री। तो सेम आया, दिख रहा है, सेम तो नहीं आया इस बार, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो थ्री इस बार सेम नहीं आया। पहले कितना आया था, ये आया था, और अभी कितना आया है, अभी ये वाला आया है, तो दोनों सेम नहीं है। तो हम क्या बोल सकते हैं, सिंस कॉमन डिफरेंस जो है हमारा, common difference is not constant, common difference constant नहीं है, therefore we can say that, क्या बोल सकते हैं हम लोग, सीक्वेंस क्या है भाई, सीक्वेंस हमारा जो है इज नॉट एपी, तो सीक्वेंस हमारा एपी नहीं है। समझ में आया? ठीक है, तो अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है देखते हैं, चलो ये हमारा अगला क्वेश्चन है। ठीक है, तो हमारा ये पहला टर्म, इसके अंदर देखो पहला टर्म क्या दिया हुआ है, ये बंदे ने तो पहले जीरो से स्टार्ट कर दिया है। चलो कोई बात नहीं, हमारा टी वन कितना है जीरो, टी टू कितना है, टी टू हमारा है माइनस फोर, टी थ्री कितना है हमारा माइनस एट, फिर उसके बाद टी फोर कितना है माइनस ट्वेल्व है। ठीक है, चलो अब आपको क्या करना है, डी निकालना है। तो डी कैसे निकालोगे, टी टू में से आपको क्या माइनस करना है, टी वन माइनस करना है। मैंने क्या बोला था, अगले वाले में से पिछला वाला माइनस करना है, तो टी टू में से टी वन आप माइनस कर दो, तो क्या आएगा, माइनस फोर माइनस ज़ीरो। तो माइनस फोर में से ज़ीरो निकालोगे तो क्या आएगा आपका, यहाँ पे आ गया आपका माइनस फोर। फिर उसके बाद आप सेकंड में फिर से करो, डी टी थ्री में से आपको निकालना है, क्या है, टी टू माइनस करना है। टी थ्री कितना है आपका, माइनस एट, आपको क्या करना है, माइनस फोर करना है। तो टी थ्री कितना है भाई, माइनस एट में से माइनस फोर निकालना है। तो मैंने सिखाया था, क्या सिखाया था बच्चों, याद आया? जब माइनस माइनस रहेगा तो मल्टीप्लाई होगा और क्या हो जाएगा, ये चेंज हो जाएगा, साइन चेंज होके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो ये हो गया माइनस एट प्लस फोर। अब एट में से चार क्या करना है, माइनस प्लस हमेशा क्या होता है, माइनस होता है। तो यहाँ माइनस एट है और यहाँ पे क्या है, प्लस फोर है। तो आठ में से चार निकाल दो आप, क्या आएगा, चार आएगा। और साइन हमेशा क्या आएगा, बिगर नंबर का आएगा। तो बिगर नंबर क्या है हमारा, एट है, तो यहाँ पे क्या आएगा, माइनस फोर आएगा। समझ में आया? आगे बढ़ते हैं हम लोग, फिर से आपको डी निकालना है। तो अभी डी कितना है हमारा, टी फोर में से टी थ्री को आपको माइनस करना है। टी फोर कितना है हमारा, देखो माइनस ट्वेल्व है, टी फोर माइनस ट्वेल्व है, तो माइनस क्या करना है, माइनस एट करना है। तो माइनस ट्वेल्व प्लस एट कितना आ गया, माइनस फोर आएगा। तो अभी भी इसमें क्या आया, बिगर नंबर क्या है, ट्वेल्व है, इसलिए यहाँ पे क्या लगा है, साइन माइनस का लगा है। तो देखो गौर से देखो क्या समझ में आ रहा है, यहाँ पे भी माइनस फोर आया, यहाँ भी आया और यहाँ पर भी आया। तो इसका मतलब क्या है, कॉमन डिफरेंस हमारा क्या है, सेम है, इसलिए ये सीक्वेंस क्या हो गया, ये सीक्वेंस भी एपी होगा। ठीक है, तो आप लास्ट में ये लिख लेना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो अगला क्वेश्चन जो है हमारा क्या है, minus five by two, minus five by two, minus five by two, जिसके अंदर हम लोग देखते हैं कि फर्स्ट टर्म जो है हमारा, फर्स्ट टर्म क्या है, टी वन जो है हमारा माइनस पाँच फाइव बाई टू है, टी टू भी है वो भी सेम है, टी टू भी सेम है, माइनस फाइव बाई टू है, टी थ्री भी वैसा ही है माइनस फाइव बाई टू। ठीक है, तो हमारा क्या फॉर्मूला है, आपको क्या करना पड़ता है, तो हमें यहाँ पे करना पड़ेगा डी मालूम करना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे, T two minus T one, T two कितना है हमारे पास, तो आप देख सकते हो टी टू कितना है, माइनस फाइव बाई टू, और टी वन भी कितना है, माइनस फाइव बाई टू। ठीक है, अब देखो मैंने क्या सिखाया था, जब ब्रैकेट ओपन होगा तो क्या होगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। यहाँ पे ब्रैकेट ओपन हो रहा है तो माइनस माइनस प्लस में चेंज हो जाएगा। जब माइनस माइनस प्लस में चेंज हो जाएगा तो क्या हो जाएगा आपका, minus five by two plus five by two. ठीक है, तो माइनस और प्लस तो क्या हो जाएगा, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, तो आप कैंसिल कर दो, ये दोनों आपस में कैंसिल हो गया, तो यहाँ क्या बचा, जीरो बचा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग।
फिर से आपको डी मालूम करना है, T three minus T two, T three कितना है आपके पास, माइनस फाइव बाई टू, वो लिख दो आप, minus five by two minus bracket के अंदर माइनस फाइव बाई टू। अब क्या होगा, ब्रैकेट ओपन होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे आप लिखोगे माइनस फाइव बाई टू, ये प्लस में चेंज हो जाएगा फाइव बाई टू। अब आप देख सकते हो क्या है, माइनस और प्लस है, तो क्या हो जाएगा, दोनों ही कैंसिल हो जाएगा और हमारा आंसर क्या आएगा, फिर से जीरो आएगा, तो जीरो लिख दो। समझ में आया? तो हम लोगों को क्या समझ में आ रहा है, कॉमन डिफरेंस जो आ रहा है <clears throat> जीरो आ रहा है, पहले भी था अभी भी था, तो ये क्या होगा, एपी होगा। क्यों होगा, क्योंकि कॉमन डिफरेंस क्या है, कांस्टेंट है, इसलिए एपी है। समझ में आया? ये सीक्वेंस क्या हो गया हमारा, एपी हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट ले लो। अगला क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट दिख रहा है आपको, बट है बहुत आसान, बस आप बेसिक बातों को समझना। सबसे पहले मैं लिख लेता हूँ टी वन, तो टी वन कितना है हमारे पास, थ्री, टी टू कितना है हमारे पास, three plus root two, T three कितना है हमारे पास, three plus two root two, और लास्ट में टी फोर कितना है हमारे पास, थ्री प्लस थ्री रूट थ्री है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। सबसे पहले डी निकालना है आपको, कैसे निकालोगे, टी टू में से क्या माइनस करोगे, टी वन माइनस करोगे। तो टी टू कितना है हमारे पास, three plus root two, three plus root two है, उसमें से क्या माइनस करोगे, थ्री। तो आप देख सकते हो थ्री प्लस में है और थ्री माइनस में है, तो दोनों क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो क्या बचेगा आपका, रूट टू बचेगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, फिर से निकालो डिफरेंस, टी थ्री माइनस, अब फिर से क्या करना है, टी थ्री में से टी टू, टी टू में से टी वन, इसी तरह है ना, सभी करते जाने का है। अब टी थ्री में से टी टू माइनस कर दो आप, तो क्या आ जाएगा आपका, टी थ्री कितना आपका, three plus two root two minus three root three, ठीक है। टी टू और टी थ्री हमने लिख दिया। अब उसके बाद क्या करोगे बताओ, है ना, टी टू कितना था हमारे पास, सॉरी टी टू हमारे पास था थ्री प्लस रूट टू और दूसरा वाला क्या था, थ्री प्लस टू रूट टू। तो ये है, सॉरी यहाँ पे सही कर लो आप, ये क्या है आपका, ये आपका थ्री प्लस थ्री प्लस रूट टू, ठीक है, इसको ब्रैकेट में लिखो आप, थ्री प्लस रूट टू है। तो आप कैसे करोगे इसको, यहाँ पे आ गया ब्रैकेट, थोड़ा यहाँ समझना, थोड़ा सा यहाँ पे गलती हो सकती है आपसे, ठीक है, तो आप ब्रैकेट जरूर लगाना यहाँ पर। अब क्या करोगे, जैसे ही हम लोग ब्रैकेट ओपन करेंगे तो ब्रैकेट ओपन करोगे तो क्या हो जाएगा, ये प्लस जो है माइनस की वजह से माइनस में चेंज हो जाएगा, और है ना, तो ये कैसे लिखोगे आप, देखो three plus two root two minus three minus root two, समझ में आया क्या हुआ, ये माइनस की वजह से है ना, ये प्लस क्या हो गया, ये माइनस जो हम लोग किए, ठीक है, इस माइनस की वजह से क्या हो गया, वो चेंज होके प्लस माइनस में चेंज हो गया, ठीक है। तो देखो तीन से तीन कैंसिल हो गया आपका, और क्या कैंसिल हो रहा है, तीन से तीन कैंसिल हो गया। फिर उसके बाद ये टू रूट टू है, टू रूट टू में से रूट टू निकाल दो, इसको ऐसा समझो यहाँ पे टू है, रूट टू है, माइनस ये देखो टू है और ये क्या है, वन है, दो में से एक गया तो कितना बचेगा, एक रूट टू, तो वन रूट टू बचेगा, ठीक है, समझ में आया। सेकेंड टाइम में क्या आया, टू आया, फिर एक बार और निकाल लो डी, क्या है, फिर से आप लिखोगे T four minus T three, तो कैसे करोगे T four minus, T three को, सेम ऐसे लिखो आप, three plus three root three minus bracket के अंदर आप लिखोगे three plus two root two. अब ब्रैकेट ओपन करो आप, जब ब्रैकेट ओपन करोगे तो क्या हो जाएगा, ये माइनस की वजह से प्लस माइनस में चेंज हो जाएगा, ठीक है, three plus three root three minus three minus two root two, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब क्या होगा देखो आप, ये थ्री से थ्री कैंसिल कर दो आप, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, ये तीन बार है, ये दो बार है, तो तीन में से दो निकल गया तो कितना बचा, ये आपका बचेगा, एक मिनट, यहाँ पे टू था, ठीक है, और ऊपर भी आई थिंक टू है, यहाँ पे एक्चुअली गलत लिख दिया मैंने, हाँ ये रूट टू है और यहाँ पे भी रूट टू है, ठीक है, समझ में आया, ये गलती हो गई थी। थ्री से थ्री कैंसिल हुआ, थ्री में से टू गया तो ये क्या आएगा आपका, रूट टू आएगा। तो आपको डिफरेंस दिख रहा है, सेम दिख रहा है चारों तरफ, ठीक है, ये आपका डिफरेंस है, कहाँ कहाँ है मैंने बता देना है। देखो यहाँ पे भी टू आया, यहाँ पे भी रूट टू आया और फर्स्ट में भी रूट टू आया, ठीक है, दिख रहा है। तो कॉमन डिफरेंस क्या हो गया, सेम हो गया, है ना, कांस्टेंट हो गया। तो कॉमन डिफरेंस कांस्टेंट है, देयरफॉर क्या हो गया, ये सीक्वेंस क्या होगा आपका, एपी होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, ये, ये आपको खुद से करना है। कुछ बेसिक बातें मैं बता देता हूँ, आपको समझना है। जैसे कि मैंने थ्री रूट थ्री लिखा, तो इसमें से अगर मुझे माइनस करना है, क्या माइनस करना है, टू रूट थ्री। ठीक है, तो अंडर रूट वाला पार्ट अगर सेम है तो टू और थ्री में, थ्री में से टू जाएगा तो क्या आएगा हमारा, रूट थ्री आएगा, वन आ जाएगा। ठीक है, ये इसमें से गया। ठीक है, कब ऐसा होगा, जब अंदर वाला, रूट के अंदर वाला पार्ट सेम हो। अगर रूट के अंदर वाला पार्ट सेम नहीं होता है, मान के चलो वन होता है, तो ये पॉसिबल नहीं है। ठीक है, ये दिया हुआ है ए, ए कितना दिया दस, और ए ही हमारा क्या है, पहला टर्म है, टी वन कितना दिया है दस। और हमें मालूम क्या करना है, हमें एक्चुअली मालूम क्या करना है, फर्स्ट टर्म ए पी मालूम करना है। ठीक है, और डी दिया हुआ है, डी हमारे पास कितना था, डी पाँच है। तो कैसे मालूम करोगे, तो इसके लिए थोड़ा सा एक बेसिक मैं एग्जांपल देता हूँ, फिर आपको समझ में आएगा। जैसे मैं लिखता हूँ दो चार छः आठ, तो आप गौर करो इसमें आपको क्या समझ में आएगा कि देखो इसमें कितना ऐड हुआ है, दो ऐड हुआ है, फिर यहाँ पर कितना ऐड हुआ है, यहाँ भी दो ऐड हुआ है, फिर अगले टर्म में कितना ऐड हुआ है, दो, छः में दो ऐड किए तो हमारा कितना बन गया, एट बन गया, चार में दो ऐड किए तो छः बन गया, दो में दो ऐड किए तो चार बन गया। यानी पिछले वाले टर्म के अंदर हर दो ऐड हो रहा है, जो कांस्टेंट नंबर जो है हमारा, है ना, जो बीच का जो डिफरेंस जो सेम आ रहा है वो बार बार ऐड हो रहा है, सेम डिफरेंस जो है वो ऐड होते जा रहा है, तो अगला टर्म आ रहा है। तो आपने क्या सीखा, हमने ये सीखा कि पिछले वाले टर्म में हम लोग का जो कांस्टेंट नंबर जो आ रहा है उसको ऐड करने पर क्या हो रहा है, नया यानी कि अगला टर्म हमारा आ रहा है। ठीक है, समझ में आ गया सभी को? बस यही पा-, पैटर्न इस्तेमाल करते हैं यहाँ पर हम। तो देखो टी वन तो दिया हुआ है, अब हमको मालूम क्या करना है, टी टू मालूम करना है। तो टी टू मालूम करने के लिए क्या करोगे आप, ये हो गया आपका टी टू, तो टी वन में आप क्या प्लस कर दो, डी, यानी कि पिछले वाले टर्म में, है ना, पहला वाला टर्म जो है, ये जो है आपका पहला वाला टर्म, इसके अंदर आप क्या कर दिए, डी प्लस कर दो। ठीक है, आपने डी प्लस कर दिया तो टी वन कितना था हमारे पास, आप बताओ, टी वन आप बोलोगे सर टी वन कितना था हमारे पास, टी वन था दस, अब उसमें ऐड कर दिया डिफरेंस यानी कि पाँच ऐड कर दिया, तो कितना आ गया हमारा आंसर। तो आप बोलोगे सर हमारा आंसर आ गया जो है टी टू हमारे पास आ गया फिफ्टीन आ गया। इसी तरह टी थ्री अगर हमें मालूम करना है तो टी थ्री कैसे मालूम करोगे आप, टी थ्री मालूम करना है तो हमें टी टू के अंदर आप क्या प्लस करोगे, डी प्लस करोगे। टी टू कितना हमारे पास, देखो पंद्रह आया है, टी टू पंद्रह आया है, ठीक है। पंद्रह में हमको क्या प्लस करना है, डिफरेंस यानी कि पाँच, तो टी थ्री कितना आ जाएगा हमारे पास, तो आप बोलोगे टी थ्री हमारे पास ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। सभी को समझा, टी थ्री हमारे पास ट्वेंटी आ गया। अब इसी तरह टी फोर मालूम कर लो आप। टी फोर मालूम करने के लिए क्या करोगे, ये हो गया हमारा टी फोर, तो टी फोर हम लोग मालूम करते हैं, टी फोर मालूम करेंगे। टी थ्री में क्या प्लस करोगे आप, टी थ्री में आप डी प्लस करोगे, जैसा मैंने बताया था टी थ्री में आपको क्या प्लस करना है, डी प्लस करना है, यानी पिछले टर्म में जो डिफरेंस जो आ रहा है सेम वही प्लस करना है, ऐड कर दो आप। टी थ्री कितना था हमारे पास, ट्वेंटी था, ट्वेंटी प्लस डिफरेंस कितना था पाँच, तो कितना आ गया टी फोर, तो आप बोलोगे टी फोर सर आ गया है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो देखो पहला टर्म, दूसरा टर्म और तीसरा टर्म क्या क्या आया है चेक कर लो आप एक बार। तो आप गौर करोगे कि पहला टर्म जो हमारा आया है वो टेन था, दूसरा जो टर्म है हमारा फिफ्टीन था, थर्ड टर्म जो आया है ट्वेंटी था, और फोर्थ टर्म जो है हमारा वो क्या है ट्वेंटी फाइव था, ठीक है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि टेन, फिफ्टीन और ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, इसी तरह हमको समझ में आ रहा है, क्या समझ में आ रहा है कि आगे भी नंबर पच पच करके बढ़ते जाएगा, पाँच पाँच का एडिशन होगा। तो हम लोग बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, इज रिक्वायर्ड एपी, ठीक है। तो आपको फाइंड करने के बाद इस तरह से सेंटेंस बना के लिखना है। और क्या पूछा है, in each of the following term and common difference पूछा है, तो कॉमन डिफरेंस कितना है, डी, डी आप लिख दो, डी कितना है हमारे पास पाँच आया है, तो आपका डी कितना आ गया, तो आप बोलेंगे सर डी कितना आ गया हमारे पास पाँच आ गया। सभी को समझा, अच्छे से समझा। क्या बोला था हमारे क्वेश्चन के अंदर, हमारे क्वेश्चन के अंदर सबसे पहले बोला था भैया कि क्या मालूम करना अपने को, अपने को कॉमन डिफरेंस मालूम करना है और एपी मालूम करना है। तो हमारा एपी क्या आया, दस, पंद्रह, बीस और पच्चीस आ गए, ठीक है। और कॉमन डिफरेंस डी कितना आ गया, तो बोलोगे डी पाँच आ गया, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन जो है सेम पैटर्न पे, अभी क्या दिया हुआ है यहाँ पर, यहाँ पे देखो ए, ए कितना दिया है, माइनस थ्री दिया है, और डी कितना दिया है, डी दे दिया है जीरो दे दिया है, ठीक है। तो स्टार्ट हम लोग कर रहे हैं, ए माइनस थ्री दिया है, और ए का मतलब क्या होता है, टी वन होता है, सभी को पता है।
है ना। ए यानी कि पहला टर्म जो होता है उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, ए बोलते हैं। तो ये हो गया T, T one equal to minus three हो गया। अब क्या करना है, हमने बताया था आपको टी टू अगर आपको मालूम करना है तो आप क्या करोगे, आप बोलोगे टी टू मालूम करना है सर, तो टी टू मालूम करने के लिए हमको टी वन में क्या प्लस करना पड़ेगा, बोलोगे कि टी वन में हमको डी प्लस करना है, डी प्लस कर दो। टी वन कितना है, माइनस थ्री, इसमें क्या ऐड करना पड़ेगा आपको, जीरो ऐड करना पड़ेगा क्योंकि डी कितना है, जीरो। तो टी टू कितना आ गया आपके पास, तो आप बोलोगे टी टू कितना आ गया, माइनस थ्री आ गया, ठीक है, टी टू माइनस थ्री आ गया। अब टी थ्री मालूम करना है आपको, टी थ्री कैसे मालूम करोगे आप, ये हो गया आपका टी थ्री, टी टू के अंदर आप क्या प्लस करोगे, डी प्लस करोगे, तो टी टू कितना आ गया भैया, टी टू बोलोगे कि टी टू आ गया हमारे पास माइनस थ्री, तो माइनस थ्री में क्या प्लस करना है, डी, डी कितना है, जीरो है, ऐड कर दो तो टी फोर आ जाएगा, है ना, टी थ्री आ जाएगा, कितना आएगा टी थ्री, तो आप बोलोगे T three minus three plus करोगे तो माइनस थ्री आ गया, तो टी थ्री भी कितना आ गया हमारे पास, जीरो आ गया, हाँ, माइनस थ्री आ गया सॉरी। अगला टी फोर मालूम कर लो आप, तो टी फोर कैसे मालूम करोगे, सेम पैटर्न, तो टी फोर मालूम करना अपने को, ये हो गया टी फोर, तो टी थ्री में आप क्या प्लस करोगे, टी थ्री में आप डी प्लस करोगे, टी थ्री कितना है बोलो, माइनस थ्री है, माइनस थ्री में प्लस क्या करोगे, जीरो प्लस करोगे, तो टी फोर कितना आ जाएगा बोलोगे, टी फोर आ जाएगा माइनस थ्री आ जाएगा, तो टी फोर भी आ गया अपने पास, ठीक है। तो टी थ्री भी आ गया, टी टू, टी वन और टी फोर, ये कितना था, टी वन था, टी वन भी आया, टी टू भी आया, टी थ्री भी आ गया आपका, टी फोर भी आ गया। सभी को समझा क्या बोला मैंने, टी वन भी आया, टी थ्री, टी टू सभी आ गए और सब क्या है, सेम है। तो हम लोग क्या बोलेंगे, एपी क्या हमारा, हमारा एपी है, ये हमारा एपी आया minus three, minus three, minus three and minus three, ठीक है। तो हमारा एपी क्या आ गया भाई, बता दो आप, इज रिक्वायर्ड एपी आ गया, ठीक है। और डी कितना है हमारा, तो बोलो कि डी क्या है, सब जगह सेम है, तो डी कितना है हमारे यहाँ, माइनस कितना है डी, डी तो दिया हुआ था ना, तो डी कितना है, डी कितना है हमारे पास, जीरो है। And common difference is right, AP whose first term is and common difference is D in each of the following, AP लिखना है ना, ठीक है। तो बस रिक्वायर्ड एपी कितना हो गया हमारा, रिक्वायर्ड एपी जो है ये है minus three minus three minus three, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन देखो क्या दिया हुआ है, ए दे दिया है, पहला जो टर्म है ए, यानी कि पहला टर्म जो दिया है फर्स्ट टर्म माइनस सेवन दिया है, और आपका डी जो दे दिया है कितना दिया है वन बाय टू, जिसको ज़ीरो पॉइंट फाइव बोला है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं हम लोग। सेकंड टर्म मालूम करना है तो कैसे मालूम करोगे? आपको सेकंड टर्म मालूम करना भाई, टी वन में क्या मालूम करना है, टी वन में क्या ऐड कर दोगे आप, डी, डी ऐड कर दोगे, तो डी कितना है बोलो, तो बोलोगे डी वन जो है हमारे पास ज़ीरो पॉइंट फाइव है, तो माइनस सेवन जो है इसमें आप क्या ऐड कर दो ज़ीरो पॉइंट फाइव आपने ऐड कर देना है, यानी सात रुपये में पचास पैसा माइनस कर दो, तो सात रुपये में पचास पैसा माइनस कर दूंगा तो कितना आएगा, तो आप बोलोगे सर ये तो आ जाएगा हमारा माइनस सेवन और सात रुपये में पचास पैसा माइनस कर दिया तो कितना आया सिक्स पॉइंट फाइव आ गया। ठीक है, क्यों माइनस क्यों लगाया मैंने, क्योंकि साइन बिगर नंबर का आएगा और सेवन जो है बड़ा है, जीरो पॉइंट फाइव छोटा नंबर है। ठीक है, समझ में आया। आगे बढ़ते हैं हम लोग, टी टू हो गया, टी टू के बाद टी थ्री निकालना अपने को। ठीक है, तो टी थ्री अपना है, टी थ्री कैसे निकालोगे, टी टू में आपको प्लस करना है, क्या प्लस करना है, डी। तो टी टू कितना आया आपका, तो आप बोलोगे टी टू हमारा जो आया है माइनस सिक्स पॉइंट फाइव आया, ठीक है, और डी कितना हमारे पास जीरो पॉइंट फाइव है। आप ऐड कर दो, जब आप ऐड करोगे तो सिक्स में से फाइव, फाइव माइनस कर दो, जीरो पॉइंट फाइव माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा बोलो, सिक्स आ जाएगा। वो भी सिक्स किस में आएगा, बोलोगे माइनस में आएगा क्योंकि साइन बड़े नंबर का आता है। तो टी थ्री कितना आ गया, पॉइंट सिक्स आ गया। ठीक है, अगला बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ, सॉरी टी थ्री के बाद हम लोग क्या बढ़ेंगे, टी फोर की तरफ। टी फोर कैसे आएगा, तो आप बोलोगे टी फोर हम लोग मालूम करने के लिए टी थ्री में क्या प्लस करेंगे, टी प्लस थ्री में प्लस करेंगे डी। टी थ्री कितना हमारे पास, टी थ्री कितना आया है, माइनस सिक्स आया है, उसमें डी प्लस कर दो, minus six plus D zero point five कितना आ जाएगा, सिक्स में जीरो पॉइंट फाइव माइनस कर दोगे तो फाइव पॉइंट फाइव आ जाएगा। टी फोर कितना आ गया, फाइव पॉइंट फाइव। ठीक है, जीरो पॉइंट फाइव निकाल दिया आपने और साइन बिगर नंबर का। तो पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा टर्म आ गए, तो सभी टर्म आ गए हमारे पास। ये आपका पहला टर्म था सबसे पहले जो दिया हुआ था, ये हो गया आपका सेकंड टर्म, फिर उसके बाद ये हो गया आपका थर्ड टर्म, ये हो गया आपका फोर्थ। समझ में आया सभी को? आगे सेंटेंस बना के आप क्या लिखोगे, आप लिख दो minus seven minus six point five minus six और minus five point five is required A P. ठीक है, समझ में आ गया होगा सभी को कैसे करना है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन जो दिया हुआ आपका, ये दे दिया है A minus one point two five और डी दिया है। पहला टर्म कितना दिया है, माइनस वन पॉइंट टू फाइव दिया है। उसके बाद कॉमन डिफरेंस कितना दिया आपका, कॉमन डिफरेंस तीन दे दिया है। कैसे सॉल्व करेंगे इसको बताओ मुझे। तो सबसे पहले मैं लिखता हूँ ए जो हमारा फर्स्ट टर्म है कितना दिया है, माइनस वन टू फाइव है ना, और डी कितना दिया है बता दो मुझे। तो डी बोलोगे सर डी दिया है तीन। सेकंड टर्म मालूम करना है तो सेकंड टर्म कैसे मालूम करोगे, मैंने बताया था टी टू मालूम करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, टी वन में आपको डी प्लस करना पड़ेगा। तो टी वन कितना दिया है हमारे पास, minus one point two five, D plus करना है यानी कि थ्री प्लस करना है। देखो एक तो बेसिक मेथड है इसको सॉल्व करने का, वैसे कर लो। दूसरा मेथड क्या है, माइंड में कर लो, आसानी से हो जाएगा। मैं समझता हूँ इसको तीन रुपया समझ लो, इसको पॉइंट है ना, इसको minus one point two five, उसको एक रुपया पच्चीस पैसा समझ लो, वन रुपये ट्वेंटी फाइव पैसे ऐसा समझ लो माइंड के अंदर। अच्छा मैं बोलूँ तीन रुपये में से एक रुपया निकाल दो तो क्या बचेगा, तो आप बोलोगे सर दो रुपया बचेगा। तीन रुपये में से एक रुपया मैं माइनस कर देता हूँ तो क्या बचेगा, दो रुपया बचेगा। अच्छा दो रुपया जब बचा पच्चीस पैसे और माइनस कर दो तो कितना बचेगा, तो बोलोगे एक रुपया पचहत्तर पैसा बचेगा। तो कितना आ गया, एक रुपया पचहत्तर पैसा। तो साइन किसका आएगा, बड़े नंबर का, यानी कि प्लस का आएगा क्योंकि तीन बड़ा है। ठीक है, तो टी टू कितना आ गया, वन पॉइंट सेवन फाइव। समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग, टी थ्री, तो टी टू में क्या प्लस करोगे, टी टू में आपको प्लस कर देना है डी। तो टी टू कितना है हमारे पास भैया बता दो मुझे। टी टू बोलोगे बच्चे लोग, टी टू क्या है बोलो, टी टू अभी लाए हमने वन पॉइंट सेवन फाइव और डी प्लस कर दो, कितना है डी, तो आप बोलोगे डी हमारे पास सेम है थ्री। ठीक है, प्लस कर दो, तीन और एक चार है ना, तीन रुपए में एक रुपया पचहत्तर पैसा मिला तो चार रुपया पचहत्तर पैसा बनता है हमारे पास, फोर पॉइंट सेवन फाइव हो गया टी थ्री। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब आगे निकालना हमको, टी थ्री हो गया, टी टू हो गया, टी थ्री हो गया, टी फोर, टी फोर निकाल लेते हैं। कैसे निकालोगे टी फोर, तो बताओ मुझे। टी थ्री में क्या प्लस करना है, टी थ्री में आपको प्लस करना है डी, तो टी थ्री कितना है बता दो। टी थ्री हमें four point seven five, four point seven five, seven five plus क्या करना है आपको, डी प्लस करना है, कर दो क्या डी अपना थ्री, थ्री प्लस करना है, तो कितना आ गया अपने पास सात है ना, सेवन पॉइंट सेवन फाइव आ गया। तो टी फोर कितना आ गया, सेवन पॉइंट सेवन फाइव।
ये टी फोर हो गया, ये अपना कितना हो गया, टी थ्री हो गया, ये टी टू हो गया, और ये कितना था, टी वन। तो रिक्वायर्ड टर्म क्या होगा, ये लिख लो आप, माइनस वन पॉइंट टू फाइव, फिर वन पॉइंट सेवन फाइव, फिर वन फोर पॉइंट सेवन फाइव, फिर लास्ट में क्या आएगा, seven point seven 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 five आएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच। ठीक है, अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा है तो आप लोग एक काम करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो जरूर, है ना, ठीक है, और एक लाइक भी मार देना। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है ए इक्वल टू फाइव। ठीक है, ए कितना दिया है, यानी कि पहला जो टर्म है हमारा, फर्स्ट टर्म जो दिया है वो कितना दिया है, सिक्स दिया है, है ना। तो टी वन कितना है हमारे पास, सिक्स दिया है, और डी कितना दिया भैया बता दो मुझे, डी कितना दिया है, माइनस थ्री दिया है। सबको समझ में आ रहा है, ठीक है। आगे देखो जरूर, मैंने क्या बताया था, सेकंड मालूम करने के लिए टी वन में आपको क्या प्लस करना है, डी प्लस करना है। आप बोलोगे टी वन कितना है, तो टी वन कितना है, दिया हुआ है सिक्स है, सिक्स में क्या प्लस कर दोगे, माइनस थ्री। ठीक है, ये हो गया माइनस थ्री। देखो यहाँ पे माइनस प्लस का खेल चलेगा, ठीक है, जैसे ब्रैकेट ओपन करोगे तो क्या हो जाएगा बोलो, तो आप जैसे ब्रैकेट ओपन करोगे तो सिक्स प्लस माइनस में चेंज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका सिक्स माइनस थ्री हो जाएगा। तो जैसे ही माइनस होगा, माइनस होने के बाद कितना आ गया, सिक्स पॉइंट माइनस थ्री हो गया, तो माइनस के बाद टी टू कितना आ गया हमारे पास, थ्री आ गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग, टी थ्री निकालना कैसे निकालेंगे, सेम पैटर्न, टी टू के अंदर डी प्लस कर दो आप, टी टू कितना दिया आप, तो आप बोलोगे टी टू दिया है थ्री, अभी हमने निकाला, टी टू कितना दिया है थ्री, थ्री में प्लस करना है डी, डी कितना दिया माइनस थ्री, ब्रैकेट ओपन कर दो आप, तो ब्रैकेट ओपन करोगे तो क्या हो जाएगा, थ्री प्लस से माइनस हो जाएगा, तीन में से तीन गए तो क्या हो गए, तो आप बोलोगे तीन में से तीन गए तो सर जीरो ही तो बचता है। ठीक है, समझ में आया, टी टू आ गया, टी थ्री आ गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग टी फोर की तरफ, टी फोर भी मालूम कर लेते भाई, जरा बता दो टी फोर कैसे आएगा। टी फोर मालूम करने के लिए क्या करोगे, सेम पैटर्न, टी थ्री में डी प्लस कर दो, बोलेगे टी थ्री कितना है, तो टी थ्री कितना हमारे पास जीरो है, डी कितना है तो बोलेगे माइनस थ्री है, प्लस कर दो फटाफट, क्या प्लस हो जाएगा, जीरो में माइनस थ्री प्लस करोगे, ब्रैकेट ओपन होगा तो माइनस थ्री, तो क्या आएगा माइनस थ्री, तो टी फोर कितना आ गया माइनस थ्री, तो रिक्वायर्ड टर्म कितना आ गया, सबसे पहले थ्री जीरो है ना, सबसे पहले क्या आया, पहला वाला ये था सिक्स थ्री और कम हो गया जीरो हो गया, फिर उससे भी कम माइनस थ्री हो गया। ठीक है, समझ में आया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, अभी तो सबको समझ में आ गया होगा ना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, ये आपका अगला क्वेश्चन है, ठीक है, सभी का सभी माइनस में दिया हुआ है, इसको कैसे करेंगे बताओ मुझे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग। ए दिया है माइनस नाइनटीन, ठीक है, ए बोले तो टी वन, टी वन कितना है माइनस नाइनटीन, दूसरा क्या दिया डी माइनस फोर, ठीक है। तो ये भाई स्टार्ट हो गए। अब क्या है टी टू मालूम करना है, तो कैसे मालूम करोगे, सभी को पता है। टी टू मालूम करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, टी वन के अंदर प्लस कर देना पड़ेगा डी। तो टी वन कितना है माइनस नाइनटीन, क्या प्लस करना पड़ेगा डी, और डी कितना है माइनस फोर, ठीक है। माइनस था तो मैं हमें क्या लगाना, हमेशा जब भी माइनस, माइनस आएगा हमेशा हमें क्या लगाना, प्लस लगाना है, सॉरी ब्रैकेट लगाना है। जब भी माइनस आएगा हमें क्या लगाना है, हमेशा ब्रैकेट लगाना है। ब्रैकेट ओपन होगा तो क्या हो जाएगा, जैसे ब्रैकेट ओपन होगा तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब माइनस माइनस क्या होता है, हमेशा याद रखो माइनस माइनस प्लस होता है। तो टी टू कितना आ गया, माइनस ट्वेंटी थ्री आ गया। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, टी थ्री मालूम करना है, कैसे मालूम करोगे टी थ्री? टी टू के अंदर आपको प्लस क्या करना है डी, टी टू कितना आया है minus twenty three, T two में क्या प्लस करना है डी, टी टू कितना आया माइनस ट्वेंटी थ्री, प्लस क्या करना है डी, डी कितना है माइनस फोर, कर दो ब्रैकेट ओपन, क्या आएगा minus twenty three plus bracket में माइनस फोर, ब्रैकेट ओपन होगा क्या आएगा minus four minus minus plus, तो क्या आएगा माइनस ट्वेंटी सेवन, तो ये आपका टी थ्री कितना आ गया माइनस ट्वेंटी सेवन। इसी तरह टी फोर मालूम कर लो आप, टी थ्री में क्या प्लस करना है डी प्लस करना है। टी थ्री कितना भाई बता दो मुझे, टी थ्री आया आपका माइनस ट्वेंटी सेवन प्लस क्या करना है डी कितना है माइनस फोर, ठीक है। ब्रैकेट ओपन होगा minus twenty seven minus four, ये कितना हो गया थर्टी वन, तो टी फोर कितना आ गया, तो आप बोलोगे टी फोर आ गया थर्टी वन। तो पहला क्या टी वन कितना minus nineteen, second term ninety two, minus twenty three, third term minus twenty seven और फोर्थ टर्म कितना है माइनस थर्टी वन। समझ में आया सभी को, ठीक है। इसके बाद।